यश्छन्दसां ऋषभो विश्वरूपः छन्दोभ्यो अध्यमृतात् संबभूव समेन्द्रो मेधया स्पृणोतु अमृतस्य देवधारणो भूयासं शरीरं मे विचर्षणं जिह्वामि मधुमत्तमा कर्णाभ्यां भूरि विश्रुवं ब्रह्मणः कोशोऽसि मेधया पिहितः श्रुतं मे गोपाय। यह छंदसाम ऋषभो, ये जो ऋषभ कहते हैं श्रेष्ठ, ग्रेट, किसका ग्रेट? छंदसाम, छंद कहते हैं वेदों को। वैसे तो छंद मीटर्स होता है गायत्री, पर वेदों के वाक्य क्योंकि छंद में लिखे जाते हैं तो वेदों का दूसरा नाम छंद है। वेदों में जो सर्वश्रेष्ठ है, क्या सबसे ग्रेटेस्ट है? ऋषभ कहते हैं ग्रेटेस्ट। ओम परमात्मा, जिसको ओम कहा जाता है, वो जो ओम मतलब वो जो परमात्मा जिसको ओम जाना जाता है, जो कि विश्वरूप है, जिस जो ऑल परवेडिंग है, संसार में हर जगह कण कण में फैला हुआ है वो परमात्मा। छंदोभ्य अधि अमृतात् संबभूव, छंदोभ्य वेदों में से जो अमृत नेक्टर, वेदों का नेक्टर क्या होता है? आत्मज्ञान, इसी को Vedanta कहते हैं। और नेक्टर क्या निकलेगा? अमृत। वो वेदों से निकला हुआ है जो अमृत या आत्मज्ञान या ब्रह्मज्ञान है जो निकला, वो उस ब्रह्मज्ञान के द्वारा जाना जाने वाला वो जो वेदों का श्रेष्ठ विषय जो ऋषभ, जो कि विश्वरूप है, ओम नाम से जाना जाने वाला परमात्मा, वो स मा इंद्र, और वो जो इंद्र ऐश्वर्यों का, ऐश्वर्य समझते हैं, प्रॉस्पेरिटी की स्वामी परमात्मा, मां मुझे मेधया, मेधा कहते हैं विजडम, बुद्धि से स्पृणोतु बलवान बनाए, make me strong, make me powerful. किससे पावरफुल बनाए? मेधा से, शरीर से नहीं। upanishad का ऋषि शरीर का बल लेकर क्या करेगा? फिजिकल पावर लेकर क्या करेगा? उसको तो इंटेलेक्चुअल पावर चाहिए। तो मुझे स्ट्रांग बना, स्पृणोतु, मुझे बलवान बनाए। ध्यान रखिए, ये सब प्रार्थना है। प्रार्थना समझते हैं, आस्किंग समथिंग। आमतौर पर जो upanishad होते हैं उसमें प्रार्थना बहुत रेयर होता है, है ना। Asking something to God कम होता है। Taittiriya Upanishad में ऐसा आपको दिखता है, क्यों? Again because it's part of the Aranyak, क्योंकि वो अरण्यक से रिलेटेड है, सीधा अरण्यक का एक हिस्सा है, और अरण्यक यज्ञ से रिलेटेड ग्रंथ, यज्ञ का एक तरह के एक्सपोजिशन है, तो इसीलिए उसमें यज्ञ की जो एक माइंडसेट है, यज्ञ के माइंडसेट में क्या होता है, आप प्रभु से प्रभु की स्तुति करते हैं, कुछ मांगते हैं, पूजा का तो यही पर्पस होता है ना कि प्रभु मुझे बुद्धि दो, मुझे ज्ञान दो ना, वगैरह वगैरह। तो इसीलिए आपको ये सब मिलता है, पर ये पहले चैप्टर में मिलता है, आगे जाकर के फिर टॉपिक बिल्कुल चेंज हो जाएगा, क्योंकि यज्ञ से धीरे धीरे कर्मकांड से धीरे धीरे आते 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 फिर धीरे धीरे एक्सक्लूसिवली वो ज्ञान कांड पर चला जाएगा। पर इससे इससे ये ट्रांजिशन है, है ना। Taittiriya Upanishad तैत्तिरीय आरण्य के तीन चैप्टर है, सेवन एट नाइन। तो सेवन चैप्टर जो है वो आप पढ़ रहे हो शिक्षा वल्ली, तो जो एट नाइन तक जाएंगे लेटर चैप्टर्स को, वहां स्पिरिचुअलिटी बढ़ेगी। Vedanta का आपको मैंने क्या अर्थ बताया था, अंत मतलब एंड। जैसे जैसे आप कंक्लूजन की ओर जाएंगे तो आप स्पिरिचुअलिटी बढ़ता जाएगा, है ना। बिगिनिंग तो आपको शरीर से ही होगा ना, संसारिक चीजों से होगा। तो अमृतस्य देव धारणो भूयासम, हे देव दिव्य डिवाइन सबको प्रकाश करने वाला परमात्मा, मुझे अमृत को धारण करने वाला बन, मे I hold that अमृत, मैं उस अमृत को धारण करने वाला बनूं। ये अमृत क्या होता है? नेक्टर। वही आत्मज्ञान का धारण करने वाला बनूं। शरीरम में विचर्षणम, मेरा शरीर मजबूत बने, स्वस्थ हेल्दी रहे। जिह्वा में मधुमत्तमा, मेरी जीभ हनी शहद से भी ज्यादा मीठी रहे। कर्णाभ्याम भूरी विश्रुवम, कानों से मैं भूरी बहुत ज्यादा सुनूं। पहले इतना ही समझ लीजिए ये तीन चीजें। शरीर मेरा मजबूत बने, स्वस्थ बने, जीभ शहद से भी मीठी बने, कान से ज्यादा सुनो। तीन चीजें। शरीर विचर्षण, विचर्षण का यहाँ सामान्य अर्थ है कि बहुत स्वस्थ, विचक्षण जिसको कहते हैं, विचक्षण वाला स्मार्ट, बॉडी के हिसाब से हेल्दी बने, जीभ मीठी बने, और तीसरा क्या कहा,
कानों से खूब।
कानों से ज्यादा सुनो। कानों से सुनने का मतलब अगेन आप रिमेम्बर, वेद उपनिषद दर्शन शास्त्रों में जहां भी सुनना है ना, उसका अर्थ लिसन नहीं है, ज्ञान अर्जन करना, लर्निंग।
क्योंकि प्राचीन काल में और कोई रास्ता नहीं था ना सीखने का, तो, तो गुरु के सुनना होता था। तो मैं ज्यादा से ज्यादा पढ़ूं, आज की भाषा में कहूं तो मैं ज्यादा से ज्यादा पढ़ूं, ज्यादा से ज्यादा ज्ञान कल, एक, एक प्राप्त करूं। जीव को शहद से भी मीठा, मधुमत्तम, क्या भाव है?
मीठा बोलूं।
मीठा बोले, बिल्कुल।
मधुर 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 भाषण।
जीभ इतनी ज्यादा मीठी हो जाए कि जो भी बोलो वो मिठास हो, मिठास से भरा हो। और मिठास हमेशा, जो आजकल हम जीभ की मिठास जैसा समझते हैं, जरूरी नहीं कि हमेशा दांत दिखा के और अच्छी अच्छी वो क्या कहते हैं वर्ड बोलना, ये जरूरी नहीं है। बात है कि जब आप अच्छे इंटेंशन के साथ कोई चीज बोलते हैं, with good intention, with good heart, है ना, और दूसरों को चोट ना पहुंचाने वाला शब्द यूज करते हैं, तो वो मिठास होता है, है ना। और दूसरा लास्ट क्या बोला, हाँ, मैं भूरी विश्रुम, बहुत ज्यादा पढ़ूं लिखूं। कहाँ हम देखिए, हम अपने धर्म के नाम पर बच्चों को क्या सिखाते हैं, और हमारे धर्म में जो बेसिक चीजें आता है कि मैं बहुत पढ़ूं, बहुत लिखूं, बहुत सीखूं, बहुत पढ़ूं। वो यास्क के निरुक्त में एक सेंटेंस आता है कि भूरिश्रव ही भूरि प्रशस्यो भवति, मतलब जो जितना ज्यादा ज्ञानी जान पड़ता है, जितना ज्यादा पढ़ा लिखा होता है, उसको समाज में उतना सम्मान प्रशंसा मिलता है। क्या भाव है? इसीलिए खूब पढ़ो, खूब लिखो। पढ़ो लिखो इसलिए नहीं कि पैसा कमाना है, पैसा तो बाय बाय मतलब बाय प्रोडक्ट होना चाहिए।
By product.
पैसा कमाने के लिए मत पढ़ो, ज्ञान ज्ञान अर्जन करने के लिए पढ़ो। पैसा तो आएगा, पैसा तो चाहिए, पैसा तो चाहिए। और पैसा जब आप ज्ञानी बनोगे तो पैसा अपने आप आएगा, क्यों नहीं आएगा? पैसा तो आएगा, पर पैसे के लिए जब आप पढ़ते हो तो आपका पढ़ाई फिर ज्ञान नहीं होता है, <laughs> वो फिर नॉलेज नहीं रहता है, है ना? नहीं तो देखिए हमारे यहाँ ज्ञान को कितना इम्पोर्टेंस दिया जाता था। स्वाध्याय हर चीज में कहा जाता है, स्वाध्याय, सेल्फ स्टडी, ये जानना जरूरी है। तो वाणी को मीठी बनाओ, खूब पढ़ो लिखो, शरीर को स्वस्थ बनाओ। यही तो तीन चीजें चाहिए आपको। अगर शांति चाहिए, सुख चाहिए, हेल्दी रहो, मीठा बोलो, अब खूब ज्ञानी बनो, बाकी चीजें अपने आप हो जाएगा। <laughs> ब्रह्मणः कोशोऽस्ति मेधया पिहितः हे मनुष्य, तुम ब्रह्म का कोश हो, स्लेत हो। मेधा से, यहाँ मेधा का भाव है जो मुंडन विजडम है, जो सांसारिक ज्ञान या सांसारिक बुद्धि से तुम कवर्ड हो चुका है तुम्हारा बुद्धि, तुम ढक गए हो। श्रुतं मे गोपाय, मेरी जो ज्ञान है, श्रुत है, वो मेरा गोपाय रक्षा के लिए हो। हे मनुष्य, तुम ब्रह्म का कोश हो। कोश कहते हैं स्लेट, कवर। ब्रह्म कहाँ है? सब जगह है, तुम्हारे अंदर भी है। ये तो Vedant दर्शन में भी आप पढ़ते हो। तो ये शरीर, मन, बुद्धि, ये सब क्या है? वो ब्रह्म का कोश है। मतलब ब्रह्म तुम्हारे अंदर है, तुम उसको कवर्ड करके बैठे हो और तुम्हारा मन बाहरी दुनिया में है। मेधा, तुम्हारी जो मेधा है, जो सांसारिक बुद्धि से तुम ढके हुए हो, उसको हटाने की जरूरत है। और लास्ट लाइन है, मेरा जो ज्ञान है, श्रुतम, वो जो मेरा ज्ञान है, श्रुतम मतलब anything which is heard, heard, listen, जो सुना गया है। प्राचीन काल में सारा ज्ञान कैसे आता था? श्रुत से, श्रवण से। इसलिए शास्त्रों को क्या कहा जाता है? श्रुति। जो कुछ भी मेरा ज्ञान हो वो किस काम में आए? गोपाय, गोप के लिए। गोप मतलब रक्षा, गोपी रक्षण धातु है, रक्षा के लिए। वो रक्षा फिजिकल प्रोटेक्शन हो, मेंटल प्रोटेक्शन हो, इंटेलेक्चुअल प्रोटेक्शन हो, स्पिरिचुअल प्रोटेक्शन हो, सोशल प्रोटेक्शन हो, पॉलिटिकल प्रोटेक्शन, मतलब किसी की भी हर चीज को रक्षा करने के लिए मेरा ज्ञान आए, काम आए। ओके,
ये लौकिक विद्या जी गुरु जी जो बोल रहे हैं बाहरी विद्या से कोश ढका हुआ है,
हाँ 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 हाँ, बाहरी विद्या से, मेधा से, बुद्धि से ढका हुआ है, पिहिता।
तो उस, मतलब वही होगा जैसे स्पिरिचुअल नॉलेज वर्सेस फिजिकल, जैसे कि वही हुआ ना जो जो हम रोज जब यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में जो पढ़ते हैं वो तो फिर वही हो गया, विद्या को ढका ही हुआ, विद्या विद्या हुई ना।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जिसको अपने देखो Kathopanishad में, Mundaka Upanishad में आपने पढ़ा श्रेय, प्रेय, अविद्या, विद्या, अपरा विद्या, परा विद्या, ये सब पढ़ा है ना।
परा अपरा। हम्म।
जी जी।
तो ये जो अपरा है, जो श्रेय है, जो अविद्या है, जो सांसारिक विद्या है, उससे तुम ढके हुए हो। क्योंकि वो, वो क्यों? क्योंकि वो प्रेय है, वो प्लेजरेबल है, मजा आता है, इसलिए तुम उसमें ढके हुए हो। पर तुम एक्चुअली ब्रह्म का ढकाव हो, तुम्हारे अंदर ही ब्रह्म है। तो ये तुम्हारे अंदर जिस दिन ये अवेयरनेस आ जाए, जब तुम्हारे अंदर ये जागृति आ जाए, फिर तो, तो तुम्हें बाहरी दुनिया ढूंढने की जरूरत नहीं, अपना मिल जाएगा। ये श्रुतं मे गोपाय, ये इंटरेस्टिंग है। मेरा ज्ञान गोपाय, गोप के लिए हो, रक्षा के लिए हो। देखिए, एक तो गोप जो, जो कृष्ण का गोप है वो तो एक जगह का नाम है, है ना। तो जैसे एक बार पिछले क्लास में कहीं बताया था, जो वैश्य को गुप्त कहते हैं, वो वो भी उसी गुप धातु से बना है, गुपी रक्षिणी, गोप, गोप्ता, गुप्त, ये सब रक्षा के अर्थ में आता है। वैश्य क्या रक्षा करता है? आपकी जीवन, क्योंकि खाना पीना सारा जिन धन, गाय, दूध, ये सब किससे रिलेटेड काम है? वैश्य से।
कंसर्व करके देखा।
रेन, अनाज, ये सब, इसीलिए उसको गुप्त कहा गया। और जो वर्म है, वर्मा क्षत्रिय को, वो बाहरी दुनिया से प्रोटेक्ट करता है, शत्रुओं से प्रोटेक्ट करता है। कवच का, क्षत्रिय का क्या काम है? आर्मर है, ठीक है। तो वो अगर बाहर से कोई अटैक होता है उससे प्रोटेक्ट करेगा, पर बाहर से अटैक ना हो तो भी मैं मर जाऊंगा ना, अगर खाना नहीं मिला, पीना नहीं मिला, कपड़े नहीं मिले, तो ये किसका काम है? वैश्य का है। तो इसीलिए वैश्य को का सरनेम होता था गुप्त, क्षत्रिय का वर्म, ब्राह्मण का क्या था? शर्मा। शर्मा खुश, सुखी, सुख। आपने लास्ट, लास्ट क्लास में पढ़ा था ना, सुख, आनंद, वो आनंद देने वाला।
जी।
और जो इन तीनों से अलग है वो दास, सेवा, सेवा करने वाला जो है दास है।
दास।
Acharya ji, uh, I just have one.
हाँ
So can we say that this sharir or body of ours is a hindrance between the Brahman and
हाँ बिल्कुल। देखिए, it's a, it's a continuous struggle, life struggle. क्या हम अंदर की यात्रा करें कि बाहर की जर्नी करें कि अंदर की journey?
Bahar? So it's like in between, the body is in between.
Yeah, we are, we are, और most of us are very much, uh, leaning towards the external work, and that is pleasurable, that is prayer. तो श्रेय और प्रेय के धार पर हमारा माइंड है। माइंड, इसको पतंजलि के योग दर्शन में महर्षि व्यास लिखते हैं कि भयतो वाहिनी चित्त, वाहिनी चित्त परंपरा। ये जो माइंड है ये दोनों तरफ बहने वाली नदियां हैं। एक तरफ अच्छी चीजें बहने वाली बहती है, एक तरफ बुरी चीजें बहती है। और हमारे माइंड में से दोनों बहते हैं। गुस्सा भी यहीं से आता है, प्यार भी यहीं से आता है, त्याग भी यहीं से करते हैं और लालच भी यहीं से करते हैं, है ना? नहीं, Spirituality भी माइंड के द्वारा ही अचीव होगा और जो मटेरियल सक्सेस है वो भी माइंड से के द्वारा होगा। तो माइंड की दो धाराएं कॉन्स्टेंटली बहती है। तो जो, जो स्मार्ट है वो वो एक्सटर्नल दुनिया को बहने वाली माइंड को में बांध बांधता है <laughs> है ना, बांध समझते हैं, तो बांध बांधता है और उस पानी को, ये जो माइंड की जो फ्लो को वो इंटरनल जॉइनिंग की तरह मोड़ देता है, जिससे कि वो फिर वहां बेटर या ग्रेटर ब्लिस को पा सके।
Hmm.
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।